Hello good morning guys, welcome to back my channel. आज हम जानेंगे हार्पिक के बहुत ही कमाल के हैक और लाइफ से जुड़ी हुई बहुत ही कमाल की tips जो आपकी जीवन को बहुत ही आसान बना देने वाली है। वीडियो बहुत ही यूज़फुल है तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला और यूज़फुल टिप। तो पहला यूज़फुल टिप है मेरा चावल में हार्पिक को लेके। हार्पिक का यूज़ हमने बहुत तरीके से किया है, आज हम चावल के तरीके से करने वाले हैं। बहुत से घरों में चावल खाया जाता है, कहीं-कहीं तो डेली ही चावल को खाने में यूज़ किया जाता है। चावल के बिना हमारा खाना होता ही नहीं है। पर चावल को जब हम क्लीन करते हैं तो आप देखते होंगे इसमें से एक वाइट स्टार्च यानी कि वाइट पानी निकलता है, जिसे हम अक्सर ना बेसिन में फेंक देते हैं, पर हम इसका यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ चावल को अच्छे से क्लीन कर रही हूँ। पहली बार का जो पानी निकलता है ना, उस पानी की हमें ज़रूरत है। तो इस पानी को हमने किसी ऐसे बर्तन में लेना है जो हम किचन में यूज़ नहीं करते हैं। आप बाथरूम वाला पानी का मग्गा ले सकते हैं, जैसे कि मैंने लिया है। तो मैं यहाँ पे बोलूँगी कि आप किचन का बर्तन बिल्कुल ना लें। तो इसमें हम पानी निकाल लेने वाले हैं चावल का। अब इस पानी का हम यूज़ करने वाले हैं हार्पिक के साथ। तो इस तरीके से हमने पानी निकाल लेना है। ये लगभग एक आधा गिलास के आसपास पानी मैंने निकाला है। बिल्कुल ऐसा ही पानी हमें चाहिए। और यहाँ लिया है मैंने हार्पिक को, तो हमने इसको डाल देना है इसके अंदर। लगभग तीन चम्मच इतना हार्पिक मैंने इसमें डाला है आधा गिलास पानी के अंदर। अब ये एक बहुत अच्छा सॉल्यूशन बन के रेडी हो गया है और इसका यूज़ करेंगे हम किचन में। किचन में बहुत सारे लोगों की कंप्लेन होती है कि हम हार्पिक को डायरेक्टली यूज़ नहीं करते, बहुत अच्छा Cleaner होता है। ये हर तरीके के दाग धब्बे को हटाने के लिए सबसे बेस्ट है। इसके लिए मैंने एक वीडियो भी अपलोड किया है, आप उसे ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पर इस सॉल्यूशन को मैंने टाइल्स पे डाला है। जब हम एसिड से पोछा लगाते हैं तो आप देखते हैं टाइल्स का कलर बदल जाता है। जैसे कि आप ऊपर वाले हिस्से का टाइल्स का कलर देख सकते हैं और नीचे जो टाइल्स है, जो फ्लोर है, उसका कलर देख सकते हैं। इस कलर का शाइन वापस कैसा लाया जाए, यानी कि हम एसिड अगर यूज़ करते हैं तो शाइन कहीं ना कहीं ख़त्म हो जाता है। उस शाइन को लाने के लिए आप हार्पिक और ये चावल वाले पानी का यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमने ब्रश लेना है और बहुत अच्छे से Cleaning करनी है। डायरेक्टली हाथों का यूज़ ना करें क्योंकि अभी भी हार्पिक से हमारे हाथों में रिएक्शन हो सकता है। भले ही हमने इसे चावल के पानी में ऐड किया है, फिर भी हाथों को बचाना है और इस तरीके से ब्रश से अच्छे से रब करते हुए क्लीन कर लेना है। आप देखेंगे टाइल्स पे जो एसिड के कारण पीला कलर आ गया है वो हट जाएगा। तो आपके घर में भी इस तरीके का अगर प्रॉब्लम है तो इस वाले सॉल्यूशन को बनाइए और इससे एक बार Cleaning करके देखिएगा, आपके घर के टाइल्स का कलर बदल जाने वाला है। ये यूज़फुल टिप बहुत ही काम आने वाला है, तो इसे आपने ज़रूर ट्राई आउट करके देखना है। चलिए बढ़ते हैं अगले यूज़फुल टिप के लिए। तो केला हमारे घर में डेली आता है, पर केले का यूज़ हम सही तरीके से नहीं लेते हैं। आज मैं केले का बहुत ही अनोखा और यूज़फुल तरीका आपको बताने वाली हूँ, जिससे केला पूरा का पूरा यूज़ आ जाने वाला है।
तो नॉर्मली हम केले को इस तरीके से छीलते हैं और इसके अंदर वाले हिस्से को ही खाना पसंद करते हैं, पर बहुत सारे स्टेट में केले के छिलके को भी खाया जाता है, पर हर घर में केले के छिलके को खाना पसंद नहीं किया जाता होगा। इसलिए मैं एक नया तरीका आपको बताने वाली हूँ कि इस छिलके का हम यूज़ कैसे करें। तो हमने लेना है यहाँ पर चाकू, और आप देखते होंगे कि छिलके के अंदर इस तरफ ना गुदा होता है, इस गुदे का हम यूज़ कर सकते हैं खाने में। अब डायरेक्टली हम इस छिलके का यूज़ करेंगे तो स्वाद भी अच्छा नहीं आएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा चिपचिपा होता है, नॉर्मली खाने में नहीं आएगा ये। जहाँ खाया जाता है वहाँ अच्छी बात है, पर हर इंसान इसे नहीं खा पाता है। तो इस तरीके से हमने इसका गुदा निकाल लेना है। ये गुदा मैंने आपको नाइफ से निकालना बताया है, आप इस तरीके से धार वाला यानी थोड़ा सा चम्मच ले सकते हैं और इस चम्मच से भी बहुत अच्छे से इसका ये जो पील है यानी इसके अंदर का जो गुदा है ये हमने निकाल लेना है। इस गुदे में बहुत अच्छी क्वालिटीज़ होती हैं जो हमारे वेट गेन करने में फ़ायदा पहुंचाती है। यानी कि घर में ऐसा कोई मेंबर है जिसका वज़न जल्दी से बढ़ता नहीं है या बहुत ज़्यादा दुबले पतले हैं, तो इस वाले पार्ट को हमने केले में से निकाल लेना है। और इसके बाद में इस पार्ट का मैं आपको यूज़ करके बताने वाली हूँ। बिल्कुल इस तरीके से आपने ड्रिंक बनाना है और यकीन मानिए हफ्ते भर में आपको वज़न में फ़र्क दिखने वाला है। अगर घर में छोटे बच्चे हैं तो आपने इसे ज़रूर बना के उन्हें पिलाना चाहिए। तो यहाँ पर मैंने गुदा ले लिया है और उसके बाद में ये वाला केला, इसके केले के हमने इस तरीके से स्लाइस कर लेना है और उसके बाद में हमने मिलाना है दूध। मैंने एक केला लिया है इसलिए मैं आधा गिलास ही दूध मिला रही हूँ। अगर आप दो केले लेते हैं तो पूरा एक गिलास दूध मिलाना है। उसके बाद में अगर आपको चीनी पसंद है तो यहाँ पर आपको चीनी ऐड करनी है अपने स्वाद के अनुसार। इसके बाद में हमने इसे अच्छे से मिक्सर में घुमा लेना है दो से तीन बार। बहुत अच्छा सा ना जूस बन के रेडी हो जाएगा, जो बच्चे से लेके बड़ों से लेके सभी का वजन बढ़ाने के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। केले के छिलके का भी आप यूज़ कर सकते हैं खाने में इस तरीके से, पता तक भी नहीं चलेगा कि आपने केले के छिलके का गूदा यूज़ किया है इसमें, क्योंकि डायरेक्टली केले का छिलका हर घर में नहीं खाया जाता है। तो आई होप ये वाला यूज़फुल ट्रिक आपको काम आएगा और केले का आप पूरी तरीके से यूज़ ले सकेंगे, क्योंकि किलो किलो से भी कहीं कहीं केले बिकते हैं, यानी कि दर्जन की बजाय केजी के हिसाब से केले को बेचा जाता है, यानी कि हमें छिलका भी केले के प्राइस में ही दिया जाता है। तो केले का पूरा का पूरा यूज़ आप इस तरीके से ले सकते हैं। नेक्स्ट यूज़फुल टिप आपके बहुत ही काम आने वाली है। आपके घर में बच्चे हैं, बड़े हैं और फैमिली मेम्बर है, तो कभी ना कभी ऐसा होता ही होगा कि उन्हें मोच आ जाती है, कभी पैर में तो कभी हाथ में तो कभी गर्दन पे, मतलब हल्का फुल्का पेन बॉडी में हो जाता है। ये एक्सीडेंटली होता है या हम कुछ काम करते हैं तो पैर फिसलन की वजह से भी हो जाता है, या हम कोई भारी सामान उठाते हैं तब भी हमें हल्के फुल्के पेन हो जाते हैं। तो बार बार डॉक्टर के पास ना जाते हुए आप घर में एक घरेलू जुगाड़ कर सकते हैं, वो है पत्ता गोभी के पत्ते। यहाँ ऊपर वाले सिरे के जो पत्ते हैं वो हमने निकाल लेना है और उस जगह पर बांधना है जहाँ पर हमें दर्द हो रहा है। यहाँ हमें किसी तरह की बाम की, किसी तरह के स्प्रे की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बस हमने ठंडा ठंडा पत्ता गोभी फ्रिज से निकालना है और उसके इस तरीके से पत्ते निकालने के बाद में अच्छे से लपेट लेना है। इन पत्तों को हमने धागे से बांधना है। ध्यान रखना है बहुत कड़े हाथों से यानी कड़क हाथों से इसे नहीं बांधना है, हल्का सा बांधना है और तीन से चार घंटे आपको रेस्ट करना है। जैसा कि हमें डॉक्टर कहते ही हैं कि जब हाथों में मोच चोट आ जाए तो हमें हमेशा इनको आराम देना चाहिए ताकि ये फिर से हमारे ठीक से काम कर सके बॉडी पार्ट। तो जब भी आपके बच्चे, बड़े या घर में आपको खुद ही क्यों ना हाथों में मोच आ जाए, पैर में मोच आ जाए, तब दवाई ना लेते हुए, डॉक्टर के पास ना जाते हुए ये वाला तरीका आप घर में अप्लाई कर सकते हैं। ये एक घरेलू नुस्खा है आपके हाथ पैरों के दर्द को ख़त्म करने के लिए। अगर आपको पेन बहुत ज़्यादा हो रहा है तब तो आपको डॉक्टर के पास ज़रूर जाना चाहिए, पर दर्द हल्का फुल्का है और हमारे काम रुक जाते हैं। छोटे छोटे दर्द की वजह से भी हमारे काम रुक जाते हैं। अगर पैरों में मोच आई है तो हमसे चलना नहीं होगा और अगर हाथों में किसी तरीके की मोच है तो हम हाथ से कोई काम नहीं ले सकते। तो इस तरीके से आप अपने काम को जल्दी ये कर सकते हैं, यानी कि अपने हाथों के जो दर्द है उसको ख़त्म कर सकते हैं। तो पत्ता वाला ट्रिक आपने ज़रूर अप्लाई करके देखना है। पत्ता गोभी का जो सब्जी होता है हर घर में आता है, तो इस तरीके से जब भी छोटा मोटा कुछ दर्द तकलीफ होता है तो डॉक्टर के पास ना भागते हुए आप ये घर पे घरेलू जुगाड़ कर सकते हैं। आई होप ये वाला ट्रिक आपके बहुत ही काम आएगा। अगले यूज़फुल टिप में है मेरे पास अदरक, आम चूर्ण पाउडर, लाल मिर्ची, नमक, काली मिर्ची, लहसुन, ज़ीरा, फूड कलर हर ग्रोसरी शॉप पे बहुत आसानी से आपको मिल जाएगा। ये केसरिया वाला फूड कलर है और यहाँ पर है गरम मसाला। इन मसालों को हमने मिक्सर में पीसना है। अगर ज़रूरत पड़ती है तो हम यहाँ पर दही मिलाने वाले हैं। यहाँ पर बहुत अच्छा एक पेस्ट बन के रेडी हो जाएगा। तो इस पेस्ट का हम यूज़ कर सकते हैं चिकन पे, मटन पे, फ़िश फ्राई अगर आप करते हैं उस पर और पनीर टिक्का बनाते हैं तब। ये वाला मसाले का जो मैंने मेज़रमेंट बताया है बिल्कुल ही सटीक और परफेक्ट है आपके इस तरीके की चिकन, मटन और अंडा करी बनाने के लिए। अगला यूज़फुल ट्रिक है मेरा। चलिए बढ़ते हैं अगले यूज़फुल टिप के लिए। हमारे फ्रिज में जो बेल्ट होता है आपने देखा होगा इसमें बहुत सारे कचरा हो जाता है, तो इसे आसानी से कैसे निकालें बिना ज़्यादा मेहनत झंझट के। तो हमारे घर में ना एयर बर्ड होती है, यानी जो कान साफ़ करने वाली तीली होती है ना, इसका हम यूज़ कर सकते हैं फ्रिज का बेल्ट क्लीन करने के लिए। ये बहुत ही सिंपल सा तरीका है, आपको कोई ज़्यादा एक्स्ट्रा खर्चा नहीं करना है। दो एयर बर्ड से आप अच्छे से फ्रिज के बेल्ट को क्लीन कर सकते हैं बिना किसी मेहनत के। ना आपके हाथ लगने वाले हैं, ना ही आपको किसी तरीके का कोई Cleaner यूज़ करना है। बस एयर बर्ड को इस तरीके से आपको घुमा देना है और आपकी फ्रिज का बेल्ट ना बहुत अच्छे से क्लीन हो जाएगा। बहुत सारे कहते हैं कि फ्रिज के बेल्ट को क्लीन करने के लिए फ्रिज के बेल्ट को निकाल लें, पर इसे फिट करना आसान नहीं होता है। कहीं से अगर थोड़ा सा भी गैस बाहर निकाल रहा है तो हमारा फ्रिज बहुत ज़्यादा लाइट बिल लाने वाला है। तो आप एक एयर बेड की मदद से ही बहुत सारा खर्चा बचा सकते हैं, आपको किसी Cleaner की ज़रूरत नहीं होगी और बढ़िया से ना बेल्ट क्लीन हो जाएगा।